Hello my friends, welcome to my channel cook with Payal. और बिल्कुल आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ प्री मिक्स केक की रेसिपी। बिल्कुल अगर आप केक बनाना के शौकीन हैं तो बार बार की मेज़रमेंट की झंझट से बिल्कुल छुटकारा आपको मिलने वाला है। हम बनाएंगे दो तरीके के प्री मिक्स जिससे आपके लिए केक बनाना हो जाएगा बहुत ही इजी। और फर्स्ट मिक्स मैं ऑल टाइप मिक्स आपसे शेयर कर रही हूँ, जिसमें आप कोई भी फ्लेवर का एसेंस मिलाइए और आपके पसंदीदा केक आपके पास रेडी होंगे। और दूसरा फ्लेवर है हमारा चॉकलेट मिक्स। तो बिल्कुल दोनों फ्लेवर के केक बहुत ही बढ़िया लगते हैं और बहुत ही बढ़िया बनते हैं इन इस केक प्रीमिक्स से। तो एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा और बार बार के मेज़रमेंट के झंझट से आपको भी छुटकारा मिलने वाला है इस केक प्रीमिक्स से। बहुत ही ईज़िली एक बार में आप बनाकर इसे रेडी कर लीजिए और दो तीन महीने तक आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। और इस प्रीमिक्स से जो केक बनता है ना, वो भी सुपर सॉफ्ट और बिल्कुल फ्लफ़ी बनता है, ये मैं आपको गारंटी देती हूँ। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस केक प्रीमिक्स की रेसिपी और बिल्कुल आने वाले सेलिब्रेशन के लिए आप लोग भी तैयारियाँ शुरू कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, इंस्टेंट केक प्रीमिक्स बनाने के लिए हम सबसे पहले मिक्सर जार का यूज़ करेंगे। उसमें हम डालेंगे 1 कप शुगर, ये नॉर्मल शुगर है, और इसी में हम डालेंगे 1/4 citric acid, नींबू का सत जिसे कहते हैं। इससे हमारे जो केक हैं वो बिल्कुल प्रिजर्वेटिव रहेंगे और इसे आप डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये आपको बहुत ही ईज़िली जनरल स्टोर पे मिल जाएगा। 1/4 मैंने ये डाला है। इसके बाद हम डालेंगे four to half table spoon आपका baking powder. तो फोर एंड हाफ आपको स्पून डालना है baking powder. तो यहाँ पे पहले मैं 4 स्पून ऐड कर रही हूँ। 4 टीस्पून हम डालेंगे, फिर हाफ टी स्पून हम baking powder डालेंगे। उसके बाद हम 2 टी, टीस्पून डालेंगे baking soda. तो मेज़रमेंट का बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा और मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये सारे इंग्रेडिएंट्स के मेज़रमेंट दे दूँगी। और अब मैं यहाँ पे baking soda ऐड कर रही हूँ 2 चम्मच। इसके बाद आपको इसे बिल्कुल अच्छे से चर्न कर लेना है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से ग्राइंड हो जाएं और एकदम फाइन पेस्ट आपको इस तरीके से रेडी मिले। अब हम इसे सिव कर लेंगे। कोई भी अगर इसमें पार्टिकल्स रह जाएं तो वो आपके निकल जाएंगे। वैसे मैंने इसे बहुत ही बारीक पीस लिया है, इसमें कुछ भी नहीं है। तो देखिए बिल्कुल चीनी भी हमारे बहुत ही अच्छे से बारीक हो गया है और इसे हम सीव कर लेंगे काफ़ी अच्छे से।
और फ्रेंड्स, ये इंस्टेंट केक मिक्स आप बना कर रख लीजिए और आपको जब भी केक बनाना है फटाफट से आप केक बना सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप कॉर्नफ्लोर। तो फ्रेंड्स, cake प्री मिक्स का ये भी एक बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स है, इसे भी आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। इसके बाद हम इसमें milk powder ऐड करेंगे और साथ ही में कॉर्न मैदा ऐड करेंगे। तो बिल्कुल all purpose flour को आप मेज़रमेंट कर लीजिए, हाफ के जी होना चाहिए। और इसे मैंने बिल्कुल मेज़रमेंट कर लिया एक पॉलीथिन में रख के। अब इसे भी हम बिल्कुल सीव कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें अपना milk powder ऐड करेंगे। तो धीरे धीरे से आप इसे सीव कर लीजिए अच्छे से और सारी ही चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए देखिए हमारा ये बिल्कुल रेडी हो रहा है और बहुत ही ईज़िली ये प्रीमिक्स आप बना कर रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं दो तीन महीने के लिए आराम से। और इसके बाद हम 1 कप इसमें milk powder ऐड करेंगे। इससे हमारे जो केक है बहुत ही सुपर सॉफ्ट और स्पंजी बनने वाला है। और इस प्रीमिक्स को जब आप यूज़ करेंगे तो आपको सिर्फ ऑयल और एसेंस और दूध का यूज़ करना है और बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे जो मिल्क होता है उसी को आपको यूज़ करना है और आपका बढ़िया केक स्पंजी सुपर सॉफ्ट बन के रेडी होगा। इसे मैंने बिल्कुल देखिए एक बड़े बर्तन में कर दिया है और इसे हम सारी सामग्रियों को काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बिल्कुल ये हमारा रेडी हो जाए। और ये जो प्रीमिक्स रेडी हुआ है ये आपका all purpose premix है। इसमें आप कोई भी फ्लेवर का एसेंस ऐड करिए और आपका मनचाहा केक रेडी होगा, चाहे आप वो पाइनएप्पल बनाएं या फिर वनीला या कोई भी फ्लेवर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको मैंने बिल्कुल देखिए दो पार्ट में मैं इसे डिवाइड कर ले रही हूँ। और उसके बाद जो ये हमारा हाफ कप लगभग ये जो बचा हुआ है मिश्रण, उसमें हम अपना cocoa powder मिक्स कर लेंगे। तो 1/3 हम इसमें cocoa powder ऐड करेंगे और ये हमारा कोको chocolate premix ready हो जाएगा। तो इसमें मैंने बिल्कुल 1/3 कप इसे ऐड किया है और इसे अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हम सिव कर लेंगे। तो ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और सीव कर लेते हैं अपने कोको चॉकलेट प्रीमिक्स में। तो मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है अपने प्रीमिक्स को और इससे हमारा चॉकलेट फ्लेवर का केक बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। बचे हुए को आप थोड़ा सा स्पून से बिल्कुल दबाकर सीव कर लीजिए। तो लीजिए हमारा चॉकलेट फ्लेवर का भी प्रीमिक्स रेडी है। अब इसे हम एयर टाइट कंटेनर में बिल्कुल रख लेंगे और 2-3 महीने हम आराम से यूज़ इसे कर सकते हैं। आगे आने वाले सेलिब्रेशन के लिए आप ये प्रीमिक्स बनाकर रख लीजिए। बिल्कुल हमारे क्रिसमस, न्यू ईयर सभी पे हम केक बनाते हैं और अपन बिल्कुल इसे एंजॉय करते हैं। तो ये दो प्रीमिक्स अगर आपने रेडी कर लिया तो आपका केक फटाफट इंस्टेंटली घर पे बनने वाला है और ये बिल्कुल आपने एयर टाइट में रखना है। एयर टाइट कंटेनर में आप इसे पैक करके रख लीजिए और इसे कैसे बनाना है, इसका केक कैसा बनता है, ये सारी चीज़ें मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। और आप लोग भी तैयारी करिए क्रिसमस और न्यू ईयर की और बना कर रखिए ये प्रीमिक्स। तो फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।